हेलो दोस्तों, ये है amitabh bachchan जी का बंगला Pratiksha। देख सकते हैं प्रेजेंट टाइम इस बंगले की क्या स्थिति है। ये है उनका Pratiksha बंगला जो मेन रोड पर ये है, देख सकते हैं चौराहे के पास ये उनका Pratiksha बंगला है। फिलहाल amitabh bachchan जी के पास तो पांच बंगले हैं।
हेलो दोस्तों, welcome to my new blog. आप लोग का हमारे इस नए वीडियो में स्वागत है। आज मैं ले चलूँगा amitabh bachchan जी के सबसे पहले वाले बंगले के पास, जहां पर उनका बचपन बीता। मैं उस बंगले के पास ले चलूँगा जो उनके पिताजी ने बनवाया था। तो मैं बता दूं कि उनका कुछ पुराना वीडियो है जहां पर amitabh bachchan जी जब रहा करते थे उस बंगले में, तब का कुछ वीडियो है मैं दिखाऊंगा, तब उसकी स्थिति क्या थी। और कुछ इस समय की हम वीडियो शूट किए हैं, मैं उसको दिखाऊंगा। मैं बताऊंगा कि ये उस बंगले का इस समय स्थिति क्या है। तो बस हमारे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। मैं
आप देख सकते हैं जब यहाँ पर big B Amitabh Bachchan sir रहा करते थे तब का यह बंगला है। देख लीजिए कितनी हरियाली है और खूबसूरत है, एकदम ग्रीनरी से भरा हुआ है और बड़ा सा गार्डन भी है और कितनी बड़ी बाउंड्री है, आप देख सकते हैं। यह जो बंगला है उनके पिताजी ने बनवाया था, हरवंश राय बच्चन, जो एक लेखक थे, हिंदी के लेखक थे। उन्होंने बहुत अच्छी अच्छी कविता उन्होंने लिखी है हिंदी में। और मैं बता दूं कि ये तब का सीन है जब amitabh bachchan सर इसमें रहा करते थे, अभिषेक बच्चन और अपने वाइफ के साथ इसमें रहा करते थे, तब का ये सीन है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये कुछ पुरानी वीडियो है। देख सकते हैं कितनी हरियाली है और कितना हरियाली से ये ढका हुआ है। और ये मेन चौराहे पर है, देख सकते हैं कि चारों तरफ से रास्ता यहाँ पर गया हुआ है। यह बंगला आप देख सकते हैं कि यह है Pratiksha बंगला, जहाँ पर वह इस Pratiksha बंगले को उनके पिताजी ने खुद इस बंगले का नाम रखा था। तो मैं दिखा दे रहा हूँ कि ये खूबसूरत बंगला जो दिखाई दे रहा है ये उन्हीं का है। और मैं कुछ आपका वीडियो दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं। बता दूं कि amitabh bachchan सर का पूर्वज आप जान सकते हैं कि उनके पिताजी पहले हरवंश राय बच्चन थे, इलाहाबाद के थे और वह वहां से यहां पर चले आए मुंबई में। तो मुंबई में देख सकते हैं उन्होंने ये पहला बंगला बनवाया जिसमें वह अपने पत्नी के साथ इसमें रहा करते थे। तो amitabh bachchan सर यहाँ अपने बच अपने बचपन को बिताया था। और देख सकते हैं ये मेन चौराहे पे है और बहुत खूबसूरत है। मैं बता दूं कि amitabh bachchan जी का पांच बंगलो है, जिसमें से वह सबसे खास बंगला Pratiksha और जलसा है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में तो वो जलसा में amitabh bachchan सर इसमें ज़रूर आते हैं। यहाँ पर दिन भर में तो एक बार ज़रूर यहाँ पर आते हैं, कभी न कभी यहाँ पर आते हैं और एक से दो घंटे इस बंगले में बिताते हैं, क्योंकि उनका बचपन इसी बंगले में बीता है, इसलिए वह एक से दो घंटे ज़रूर इसमें बिताते हैं। उनके पिता की ये यादें यहाँ पर छिपी हुई हैं, तो इसलिए यहाँ पर ज़रूर आते हैं। आपको मैं बता दूँ कि ये जो पहले का आप देख सकते हैं सीन में, अब इस समय का मैं दिखाऊंगा कि यहाँ पर क्या सीन है और कैसा यह बंगला है। आप देख सकते हैं, मैं दिखा रहा हूँ ये इस समय का प्रेजेंट टाइम का कैसा है यहाँ का।
amitabh bachchan सर का बहुत छोटा परिवार है। आप जान सकते हैं कि उनके सिर्फ एक ही लड़के हैं, अभिषेक बच्चन, और उनकी शादी हो गई है और उनकी एक पोती भी है। तो उनका बहुत बड़ा परिवार नहीं है, बहुत छोटा सा परिवार है। और आप देख सकते हैं कि पांच पांच बंगले हैं, उनको ऐशो आराम की कोई कमी नहीं है। आप देख सकते हैं कि ये भी मेन चौराहे पर ये बंगला है। कितना खूबसूरत यह बंगला जो अभिषेक बच्चन के दादाजी ने बनवाया था इस बंगले को। तो यह आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत और हरियाली है। फिर भी यहाँ पर बहुत कम आते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा समय वो जलसा में बिताते हैं, जो जुहू में ही स्थित है। वो बहुत करीब में, जुहू से बहुत करीब है, मुश्किल से सौ मीटर की दूरी पर, समुद्र से सौ मीटर की दूरी पर है। और यहीं पर amitabh bachchan सर ने अपना जो बचपन था यहाँ पर बिताया और यहीं पर बड़े हुए। अभिषेक बच्चन के जो दादाजी थे वो एक हिंदी लेखक थे, जो बहुत से हाई स्कूल और इंटर की किताबों में उनके आपको हरवंश राय बच्चन के कुछ पाठें हैं जो हमने पढ़ी हैं, मधुशाला, मधुकलश, इसी तरह और भी चैप्टर हैं जिसको हमने हाई स्कूल में पढ़ा था। तो वह एक हिंदी के बहुत ही अच्छे लेखक थे। आप देख सकते हैं प्रेजेंट टाइम, ये इनका प्रेजेंट टाइम का बंगले का सीन है। देख सकते हैं कि ये जो बाउंड्री पे हरियाली दिखाई दे रही थी एकदम उजाड़ हो गया है, हटा दिए गए हैं और इसमें बहुत कम अब amitabh bachchan सर यहाँ पर रहते हैं। इसलिए देख सकते हैं कि जैसे बुझा रहा है कि यहाँ पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। फिर भी यहाँ पर देखिए गार्ड बैठे हुए हैं और यह बस ज़्यादा कुछ नहीं कि बाउंड्री से जो हरियाली थी, ग्रीनरी थी, उसको हटा दिया गया है, जिससे साफ दिखाई दे रहा है। और वह आपको बता दूं कि वो बरसात का समय था जहां पर उस पर ग्रीनरी भी था और हरियाली भी थी, बहुत फूल फुलाया था। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बड़ा बड़ा कलश रखा हुआ है, ये गमला है यहाँ पर पौधा लगाने के लिए। फिलहाल उसमें पौधा कोई नहीं लगा है, लेकिन शो पीस के लिए है। फिलहाल बस हमारे वीडियो में इतना ही। हमारा वीडियो अगर पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको इनका कौन सा बंगला अच्छा है, प्रतीक्षा बंगला है कि जलसा बंगला है। और मैं आपको बता दूं कि यह पहले का बंगला अच्छा था कि अब का बंगला अच्छा है, ये आप देख।